Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे सूजी के बहुत ही tasty और बहुत झटपट बनने वाले gulab jamun. तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिए आधा cup सूजी। तो सूजी को हमने ड्राई रोस्ट करना है, ऐसे भूनना है। तो हमें इसको लो फ्लेम में लगातार चलाते हुए भूनना है और तब तक भूनेंगे जब तक कि इसमें से अच्छी सी महक ना आने लग जाए। हमें सूजी का कलर बिल्कुल चेंज नहीं करना है। तो सूजी मेरी भून गई थी, मैंने उसको गैस ऑफ करके साइड में रख लिया है। तो अब मैं बनाऊंगी इसकी चाशनी। तो चाशनी के लिए यहाँ पे मैंने ऐड किए 1 cup चीनी और उसके साथ ही मैंने ऐड किया 1 cup पानी। तो अभी हमें चीनी और पानी को अच्छे से घोलना चलाते हुए, और गैस मैंने यहाँ पे फ्लेम हाई में रखा है। और इसके साथ मैंने इसमें ऐड किया है kesar के कुछ strands. तो 10 से 12 मैंने kesar के धागे इसमें यूज़ किए हैं। इसको मिक्स कर लेंगे पानी में। अब हमें इसको 4 मिनट तक बॉईल देना है मीडियम फ्लेम पे। तो ये देखिए kesar से इसका कलर इतना अच्छा आ गया है। तो चाशनी का फ्लेवर और बढ़ाने के लिए अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन बाई फोर टी स्पून इलायची का पाउडर। इससे चाशनी बहुत tasty बनती है। तो अब हम इसको 1 मिनट के लिए और बॉईल कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे। और ये देखिए यहाँ पे मैंने गैस को बंद कर लिया है और हमारी चाशनी यहाँ पे रेडी हो चुकी है। अब मैं इसको ढककर रख लूँगी ऐसे ही। तो अब हम बढ़ते हैं कढ़ाई की ओर। तो यहाँ पे मैंने ऐड किया है 1 छोटी चम्मच घी। घी को मेल्ट होने देंगे। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे 1.5 cup दूध। यहाँ पे हमें ध्यान रखना है कि मैंने यहाँ पे सूजी आधा cup ली थी, तो उसके हिसाब से हमें दूध 1.5 गुना ऐड करना है। तो मैंने यहाँ पे 1.5 cup दूध ऐड किया है। अब मैं इसमें 1 बड़ी चम्मच चीनी को ऐड कर लूँगी। तो इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम हाई फ्लेम में एक दूध को बॉयल आने देंगे और उसके बाद हम जो भुनी हुई सूजी थी उसमें धीरे धीरे ऐड करते रहेंगे और इसको मिलाते रहेंगे। एक साथ हमें सूजी को ऐड नहीं करना है, इसकी गुठलियाँ बन जाती है। तो हमें धीरे धीरे सूजी को मिलाते रहना और इसको चलाते रहना है। तो अब मैंने फ्लेम को यहाँ पे लो कर लिया है। अब हम इसको लो फ्लेम में तब तक पकाएंगे जब तक कि इसका एक आटा जैसा ना बन जाए और ये जो सारा मिक्सचर है ये पैन को ना छोड़ दे। तो थोड़ी देर में ये मिक्सचर एकदम गाढ़ा हो जाएगा, आप देखते रहिए। यहाँ पे हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमें अपने हाथ को बिल्कुल नहीं रोकना है, क्योंकि ये जल जाएगा नहीं तो। तो इसको लगातार चलाते हुए हम बनाते रहेंगे। तो ये देखिए कुछ ही देर में ये थिक होने लग गया है। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं ऐसी नई नई रेसिपीज़ के साथ आते रहती हूँ। और बगल में जो बेल आइकन होता है उसको प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई रेसिपी डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। दोस्तों ये gulab jamun सूजी के हैं, तो ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं और बहुत tasty होते हैं। ये बहुत soft बनते हैं और एकदम से मुंह में घुल जाते हैं। तो आप लोग इसकी रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो ये देखिए हमारा जो मिक्सचर है वो एकदम थिक हो चुका है। अब थोड़ी देर में ये पैन को छोड़ देगा, देखना आप।
पर हमें अभी हाथ को नहीं रोकना है। और ये देखिए हमारा मिक्सचर ने पैन को छोड़ दिया है। और अब मैंने यहाँ पे गैस को बंद कर लिया है और हम इसको बाहर निकाल लेंगे। अभी हमें इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ना है। एकदम इसको ठंडा नहीं करना है, मतलब थोड़ा सा ठंडा करना है ताकि हम इसको हाथ लगा सके। तो मिक्सचर थोड़ा ठंडा हो चुका है। अब मैंने हाथ को घी से ग्रीस कर लिया है। अब हमें इसको पाँच मिनट के लिए नीट करना है। तो इसको हम जितना अच्छी से नीट करेंगे उतना ही अच्छे हमारे gulab jamun बनेंगे, उतने सॉफ्ट बनेंगे। तो इस तरह से मैंने इसको अच्छे से गूंद लिया है और ये देखिए हमारा जो मिक्सचर है एकदम सॉफ्ट हो चुका है। अब हम बनाएंगे इसके gulab jamun. तो यहाँ पे मैंने जितनी हम पूरी के लिए लोई लेते हैं उतनी सी लोई ली है और एक ही साइज़ के मैंने सारे gulab jamun यहाँ पे बना लूँगी। तो इस तरह से हमें गोल गोल घुमाते हुए इसके gulab jamun को बना लेना है। इसमें कोई भी क्रैक नहीं आने चाहिए क्योंकि अभी के टाइम में जो क्रैक आएगा तो वो तलने के टाइम में वो फट सकते हैं। तो ये देखिए हमारे gulab jamun बनकर रेडी है। तो इसी तरह से मैंने सारे gulab jamun बना लिए हैं। इतने मिक्सचर से मेरे बने थे बारह gulab jamun मीडियम साइज़ के। ये देखिए, और ये सारे कितने स्मूथ बने आप लोग देख सकते हैं। तो अब हम इसको कर लेंगे फ्राई। तो फ्राई के लिए हमने पहले तेल चढ़ा लिया है मैंने यहाँ पे गैस पे। तो तेल को हमने मीडियम गरम होने देना है, ज़्यादा एकदम गरम नहीं करना है। तो सारे gulab jamun को मैंने तेल में डाल लिया है और हमें इसको डीप फ्राई करना है तब तक जब तक इसका कलर एकदम गोल्डन ब्राउन ना आ जाए। और अभी हम इसको फ्राई करेंगे लो मीडियम फ्लेम पे। तो जितने आ सकते हैं आप इसमें उतने डालना, बहुत ज़्यादा मत डालना। तो इस तरह से हमें इसको हल्के हाथों से पलटना है क्योंकि एकदम से टूट जाते हैं। तो इस तरह से मैंने इसको पलट पलट कर चारों ओर से फ्राई कर लिया था। तो मैंने थोड़ा कढ़ाई में ज़्यादा डाल दिए थे तो थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है इसको पलटने में। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमारे gulab jamun बनकर रेडी हो चुके हैं। अगर आपको इसको थोड़ा और कलर देना है, थोड़ा और ब्राउन करना है तो आप इसको थोड़ी देर और फ्राई कर लीजिए। तो मुझे इतने ही पसंद है तभी मैंने इसको इतने में निकाल लिया था। तो मैंने सारे gulab jamun को चाशनी में डाल दिया है और चाशनी को मैंने रख दिया है गैस पे। तो अभी हमें क्या करना है, एक इसको हाई फ्लेम में बॉईल देना है ताकि जो सारी चाशनी है अच्छी से gulab jamun हमारा एब्जॉर्ब कर ले उसको। तो एक बॉईल देने के बाद हम गैस को यहाँ पे बंद कर लेंगे।
और यहाँ पे मैंने इसको ढककर रख दिया एक घंटे के लिए। तो एक घंटे बाद देखिए आप, चाशनी पूरे gulab jamun में अच्छे से भर चुकी है और ये सच में बहुत tasty बने हैं। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करना। और आप लोग देख सकते हैं कितने soft बने हैं। तो ये देखिए दोस्तों, रेसिपी पसंद आए तो लाइक करना और शेयर करना। Thanks for watching. फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.